जब आप किसी का हाथ पकड़ते हो उसे बोला जाता है hold किसी का हाथ मजबूती से पकड़ने है या किसी भी चीज़ को हाथ से मजबूती से पकड़ना उसको बोलते है grasp grip का मतलब होता है उंगलियों और हाथों से किसी चीज़ को मजबूती से पकड़ना जब एक इंसान खुद के हाथों को इस तरह से पकड़ता है उसे बोला जाता है किसी से हाथ मिलाना को बोला जाता है शेक, हाथ हिलाने को बोला जाता है वेव, जैसे बाई की जाती है, किसी की तरफ इशारा करना उसे बोला जाता है पॉइंट, किसी को चुटकी काटना उसे क किसी जानबर को उसे हम बोलते हैं पैट अपने हाथों को मलना इसको बोलते हैं रव खुर्चना को बोला जाता है स्क्रैच निचोनना को बोला जाता है स्क्वीज किसी भी चीज को जटका के दूर कर देना उसे बोलते हैं फ्लिक हाथों को अगर इस तरह से मोडा जाए जैसे कि हम नमस्ते करते हैं, तब हम वहाँ पे उसे बोलते हैं fold. किसी को मुक्का मारना, इसे बोलते हैं punch. हाथों को इस तरह से बंद करने को बोलते हैं clinch. हाथों से कुछ भी छूड़ा जाता है, उसे बोला जाता है release. हाथ को उल्टा करना, उसे हम बोलेंगे flip. हलके से हाथ से किसी चीज को छूना जाहे वो उंगलियां से चूना हो उसे बोलते हैं tap किसी चीज को मरोडना ताकि उसमें से पानी निकल जाए या कोई और लिक्विड निकल जाए उसे बोलते हैं ring पहुंचना को बोला जाता है wipe ताली बजाना को बोला जाता है clap जब चुटकी ली जाती है उसे हम बोलते हैं स्नाप कीचना को बोला जाता है टंग